हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो में ना कोई मोटिवेशनल वीडियो है ना कुछ है, लेकिन ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूँ जिनको आपको ध्यान में रखना है और यही वही पॉइंट्स हैं जिससे आप अपने नंबर को और अपने मोटिवेशन को नीचे करते रहेंगे। बहुत फतेह की बात है, पूरी ध्यान से सुनना और इनको ओवरकम आपको करना है क्योंकि अब लास्ट के मोमेंट से मैंने कहा था ना मैं बिल्कुल मोमेंट्स पे वीडियो बनाऊंगा। अब वो टाइम आ गया है कि मैं ये वीडियो आप लोगों को पब्लिश करूं और इन बातों को ध्यान रखना। अगर ध्यान रख लिया तो आप जरूर सक्सेसफुल हो जाएंगे। तो पूरी वीडियो आराम से सुनना। देखिए, सबसे पहला जो पॉइंट आता है अभी ये आता है कि सिलेबस पूरा नहीं हुआ। ठीक है, सिलेबस पूरा नहीं हुआ तो उसको हम दिमाग में रखते हैं और काफ़ी चीज़ें हम लोग स्किप कर जाते हैं कि हम आगे का पढ़ने की सोचते हैं और सो दिमाग में ये आता है यार पीछे का नहीं पढ़ा, और जब पीछे का पढ़ते हैं तो सोचते हैं सिलेबस कैसे कंप्लीट होगा। बिल्कुल काम हो जाओ। देखिए, हर किसी की स्ट्रेटजीज अलग होती है, दिमाग का लेवल अलग होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये देखिए कि जितना भी आप कुछ भी पढ़ रहे हैं अभी भी कामली पढ़ें। और क्या कहते हैं, देखिए मैं मानता हूँ अब टाइम बहुत कम रह गया है, तो आप ये सब छोड़ दीजिए कि रिवीजन क्या है, ये क्या है, वो क्या है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपना आराम से सारा सिलेबस कंप्लीट करें और अब ये सोच लीजिए आपका रिवीजन भी यही है, आपका एंड और फर्स्ट टाइम स्टडी भी यही है। ठीक है, ये चीज़ पूरी करें और दिमाग से निकाल दीजिए नेगेटिविटीज़। अपने दिमाग में जितनी बार लाएंगे उतना उतना आपके मार्क्स डिक्रीज होते रहेंगे। तो ये पहला पॉइंट था जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि अभी ये मत सोचिए कि मैं अब पीछे हो गया हूँ, सब लोग आगे हो गए हैं, मेरा सिलेबस नहीं हुआ। फोकस रखिए, काम रहिए, बिल्कुल कूल होके पढ़ें। और अब मैं बात करूंगा उन स्टूडेंट्स की जो कोचिंग में जाते हैं। देखिए, अब कोचिंग में क्या माहौल बन जाता है, जब कोचिंग सेंटर्स में जाते हैं टीचर्स कहना शुरू कर देते हैं कि तुम्हारे बस की नहीं है बेटा, मैंने हम लोगों ने बच्चे छांट लिए और इन्हीं से सिलेक्शन होना है, यही बच्चे सिलेक्शन दे देंगे और बाकी तुम सब भीड़ बढ़ा रहे हो। होता है, आपके यहाँ भी होता होगा और हो रहा होगा, क्योंकि <coughs> कॉम्पिटिशन चाहे कुछ भी हो, कोचिंग सेंटर्स वाले सिर्फ ऐसे ही करते हैं। वो अब एंड मौके पे अपने स्टूडेंट्स जो उनको लगते हैं कि हाँ यही शार्प है, उन्हें पकड़ लेते हैं और बाकी सब पे ध्यान देना बंद कर देते हैं और उन्हें डीमोटिवेट करते हैं। ये बहुत फतेह की बात है, वो करते हैं। तो आपको होना नहीं है, आपको अब उन्हें मुंह तोड़ जवाब देना है। अगर उन्होंने आपसे ट्रस्ट उठा लिया है तो आपको अब कुछ ऐसा करके दिखाना है कि वो आज के बाद आपको छोड़ो किसी और को भी कभी ऐसा कुछ बोल ना पाए। वो कैसे होगा? सेल्फ स्टडी से। अपनी पढ़ाई को डबल कर दो। अब उनकी बातों से कुछ नहीं होना। हमारे साथ भी ऐसा होता था, हमारे टाइम पे भी मतलब काफ़ी बच्चे ऐसे होते थे जो सिलेक्शन के लिए हंड्रेड परसेंट थे, बट नहीं हुए, और वो हो गए जिनसे टीचर ने ट्रस्ट उठा लिया था। तो ये चीज़ ध्यान रखना, अगर आप पे वो लोग शक कर रहे हैं ना तो उनका शक भी आप ही दूर करेंगे। और वो कैसे पढ़ के, ये नहीं कि फिर आप अपना हौसला गिरा दें और चुपचाप साइड में बैठ जाएं, नहीं, we have to bounce back, we have to work hard. आपको और मेहनत वहां पे करनी पड़ेगी।
अब बात आएगी उन स्टूडेंट्स की जो ऑनलाइन स्टडी कर रहे हैं, सेल्फ स्टडी, जो पहले से ही बिना कोचिंग के, जैसे आप लोग बायोमेंटर से जुड़े हुए हैं और भी काफ़ी प्लेटफॉर्म है उनसे जुड़े हुए रहते हैं। तो देखिए अब बात ये आती है, कुछ लोग मेरे से कहते हैं भैया लेक्चर्स बहुत बड़े हैं। यार लेक्चर्स बड़े हैं, लेकिन आप ये देखिए आपको इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल रही है, आपको इतना क्वालिटी प्रोडक्ट मिल रहा है कि आप उन बच्चों से पूछो ना जो कोचिंग सेंटर्स में पढ़ते हैं, वहाँ पे जब वो फर्राटा बनाते हैं तो क्या होता है, आप अपने कन्वीनियंस से अपने लेक्चर देख सकते हैं। तो उसको डिमोटिवेशन मत ले कि यार मेरे के अभी लेक्चर इतना लंबे लंबे लेक्चर हैं, इतना ये नहीं। अरे आप ये सोचो कि आपको इतना क्वालिटी प्रोडक्ट मिल रहा है, बस थोड़ा सा टाइम थोड़ा कंज्यूम ज़्यादा हो रहा है, कोई नहीं, आपके अंदर दिमाग में भी तो उतनी ज़्यादा चीज़ें आ रही हैं। उन स्टूडेंट से पूछे ना जो ऑफलाइन पढ़ रहे हैं और उनका सिलेबस अब बिल्कुल भगा रहे हैं, संडे टू संडे भी इतना लगातार उनको इतना टाइम पढ़ाया जा रहा है कि उनको खुद के पढ़ने का टाइम नहीं मिल रहा। आप तो बहुत लकी हैं, तो आप अब ये डिमोटिवेट मत हो कि लेक्चर बड़े हैं और टाइम कम है, पढ़ते जाइए, कूल रही है बिल्कुल। अब उन स्टूडेंट्स की बात करेंगे जो टेस्ट में थोड़ा कम स्कोर ला रहे हैं। यार अभी आप खुद सोचो ना, मैंने लास्ट वीडियो में भी यही कहा था यार, टेस्ट अभी आपका सबको डिसाइड नहीं करेगा, वो तीन घंटे डिसाइड करेंगे। पहली वीडियो से आज ये भी वीडियो आई है, ये स्पेशल वीडियो है, सबको इंक्लूड कर रहा हूँ, सारे इश्यूज इंक्लूड कर रहा हूँ मैं। ये जो अब आपको जो टेस्ट है ना, अभी आप सोचिए ना आपका रिवीजन परफेक्ट नहीं हुआ, सिलेबस पूरा नहीं हुआ, बीच में अटके हैं, टेस्ट में स्कोर कैसे आएगा? उनको मत देखिए जो अच्छा ला रहे हैं, वो तो देखिए हर किसी की लेवल अलग होती है और ये कोई नहीं डिसाइड करता, ये टेस्ट, टेस्ट पेपर आपका डिसाइड नहीं कर देगा कि आप नीट में कितने आपके अंदर क्षमता है और आप कितना स्कोर ला सकते हो, वो डिसाइड नहीं करेगा। वो डिसाइड पता कैसे होगा, आप कितना पढ़ रहे हैं, आप कितना टाइम अपनी स्टडीज को दे रहे हैं, कितना सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, वो डिसाइड करेगा। पाना है ना कुछ तो पढ़ना पड़ेगा, समझ में आई? अब एक जो लास्ट मेन इशू आता है ना, जो मुझे लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो ये होता है रूम पार्टनर्स और जो साथ वाले जो आ, हमारे जो पीजी में हम लोग रहते हैं या हमारे कोई फ्रेंड्स, वो लोग कुछ ऐसे ऐसे क्वेश्चंस पूछते हैं ना, वो जानबूझ के ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे जो आपको नहीं आते, जो उन्हें भी टिपिकल लगे और वो जानते हैं आपको भी नहीं आएंगे, वो वो क्वेश्चन पूछते हैं आपसे बार बार ताकि आप डिमोटिवेट हो जाओ। ये मान लो कि चौदह लाख बच्चे हैं तो चौदह लाख कॉम्पिटिशन है आपका, चाहे आपका दोस्त हो, भाई हो, बहन हो, कोई भी हो, सब कॉम्पिटिशन है। वो लोग जानबूझ के, मैं हमने ये चीज फेस कर रखी है वहां पे। इस मौके पे ना लोगों के क्वेश्चंस ऐसे आपके पास आएंगे कि यार ये क्वेरी है, ये समझा दे, और वो क्वेश्चन ऐसा होगा ना जो आपको खुद, उसको खुद पता है कि बहुत टफ है और बहुत मुश्किल है करना, लेकिन वो जानबूझ के आपसे पूछेंगे, जानबूझ के, ताकि आप डिमोटिवेट हो जाओ, आप जो अच्छा कर रहे हो वो भी ना कर पाओ। समझ में आई? तो उम्मीद यही है कि मैंने लगभग सारे जो इश्यूज थे वो कवर कर लिए हैं इस वीडियो में, और कुछ रह गए हैं तो मैं जल्द उसको भी कवर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। बट मैं आपको यही कहूंगा कि हिम्मत मत हारो, लगे रहो, लगे रहो, लगे रहो, और ये मत सोचो कि क्या करा और क्या करना है, बस ये सोचो कि अब मेरे पास क्या है, मुझे वही पढ़ना है, मुझे उस पर फोकस देना है। तो बस मैं ये वीडियो एंड कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को ज़्यादा टाइम नहीं लेना आप लोगों का, यही कहना था। और हाँ, आप जैसे अब यूट्यूब से पढ़ते हैं ना, तो सिर्फ वही वही चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखें या उसके साथ जुड़े रहें जो आपको लगता है कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यार बहुत प्रीशियस टाइम है आप लोगों के लिए, बहुत प्रीशियस टाइम है, उसको यूटिलाइज करो। और अगर आप लोग चाहते हो कि मैं डेली मोटिवेशनल वीडियो अपडेट करता रहूँ तो आप मुझे कमेंट करना, मैं करूँगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा, क्योंकि मैं आप लोगों की हिम्मत नहीं हारने देना चाहता। मैं चाहता हूँ कि आप लोग, आपके जो सपने हैं, आपके माँ बाप के सपने हैं, वो पूरे हों। तो मेहनत करिए और इन सब चीज़ों से अब बच जाइए। तो और भी आपको कोई इशू है ना तो आप लोग सब कमेंट कर दो, मैं रिप्लाई वहाँ नहीं करूँगा, मैं वीडियो बना बना के सबके कमेंट को, क्योंकि मुझे पता है कि लगभग लगभग हर कोई फेस करता है। एक कमेंट आता है ना, वो वहाँ पे सौ बच्चे होंगे जिनको वही प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो अगर आप लोग चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करना और बताना कि मैं डेली अपडेट करूं या ना करूं, और जो इश्यूज़ हैं आप लोग कमेंट करें, मैं ज़रूर उनको कवर करके पूरी वीडियो बना के कोशिश करूंगा, ताकि आप लोग उस चीज़ पे ध्यान ना दें और अपने पढ़ाई पे चलते रहें और अपनी जीत हासिल कर लें, अपनी मंजिल पे पहुंच जाएं। तो मैं आप लोगों से मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, और बस पढ़ो यार, फोड़ डालेंगे इस बार।